जौनपुर के रहने वाले artificial intelligence engineer Atul Subhash की सुसाइड का मामला सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय बन गया है। सुसाइड से पहले अतुल ने जो वीडियो बनाया था, उसकी छोटी छोटी क्लिप अब काफी जगह वायरल हो चुकी हैं। अतुल ने अपनी जान लेने से पहले अपने चार साल के बेटे के लिए भी एक खास गिफ्ट और एक चिट्ठी छोड़ी है। खास बात यह है कि उन्होंने अपने बेटे से कहा है कि इसे 2038 में खोलें, जब वो 18 साल का हो जाए। atul subhash ने सुसाइड करने से पहले करीब डेढ़ घंटे का वीडियो बनाया, जिसमें उन्होंने उन सभी परिस्थितियों का जिक्र किया जिसकी वजह से उन्होंने सुसाइड करने का फैसला किया। उन्होंने इसके लिए अपनी पत्नी, ससुराल वालों को जिम्मेदार ठहराया है। इसके अलावा उन्होंने जौनपुर की फैमिली कोर्ट की उस जज पर भी आरोप लगाए हैं जिनकी अदालत में उनका केस चल रहा था। उन्होंने अपने माता-पिता और भाई के लिए भी संदेश छोड़ा है। इसके साथ ही अतुल ने अपने चार साल के बेटे के लिए भी एक मैसेज छोड़ा है। वीडियो में अतुल ने आरोप लगाया है कि पत्नी ने उन्हें साढ़े चार साल के बेटे तक से मिलने नहीं दिया। अपने बेटे के लिए अब मौत से पहले अतुल एक गिफ्ट छोड़ गए हैं, जो चाहते हैं कि वो 2038 में 18 साल के होने पर ही खोलें। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि उनकी आखिरी इच्छा है कि पत्नी बेटे को उनके माता-पिता को सौंप दें ताकि अच्छी वैल्यूज मिल सकें। उन्होंने वीडियो में कहा कि मेरे माता-पिता उससे बड़े नाज से पालेंगे और उनका भाई भी बहुत अच्छा है। बताते चलें कि atul subhash आखिरी वीडियो में कहते नजर आ रहे हैं कि मुझे लगता है कि सुसाइड कर लेना चाहिए क्योंकि मैं जो रुपए कमा रहा हूं उससे मेरे दुश्मन और मजबूत हो रहे हैं। वहीं रुपयों का इस्तेमाल मुझे बर्बाद करने के लिए भी किया जा रहा है और ये चक्र यूं ही चलता रहेगा। मेरे द्वारा चुकाए गए टैक्स के पैसों से ये कोर्ट और पुलिस व्यवस्था मुझे, मेरे परिवार को और अन्य सामान्य लोगों को परेशान करेगी। atul subhash ने पत्नी पर आरोप लगाते हुए कहा कि मेरी पत्नी मेरे बच्चे को अलग रखेगी और मुझे मेरे माता-पिता और मेरे भाई को परेशान करने के लिए और भी मामले दर्ज कराएगी। मैं गुजारा भत्ता के लिए उसे जो भी पैसे देता हूं वो उसका इस्तेमाल बच्चे के पालन पोषण के बजाय मेरे और मेरे परिवार के खिलाफ एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। उन्होंने आगे वीडियो में कहा कि उनकी मौत के बाद पत्नी और उसके परिवार को उनके शव के पास आने की अनुमति न दी जाए। अतुल ने अपने परिजनों से कहा कि जब तक उनका कथित उत्पीड़न करने वालों को सजा नहीं मिल जाती तब तक उनकी अस्थियों का विसर्जन न किया जाए। न्याय की मांग भी करते हुए अपने परिजनों से उन्होंने कहा कि अगर उनका उत्पीड़न करने वालों को सजा नहीं मिलती है तो वो मेरी अस्थियों को अदालत के बाहर गेट पर बहा दें। वीडियो में atul subhash ने जौनपुर के जज पर भी उत्पीड़न और घूस मांगने का आरोप लगाया। अतुल ने कहा कि जज की अदालत में तारीख के लिए पेशकार को भी घूस देनी पड़ती है। अतुल ने आरोप लगाया कि प्रिंसिपल फैमिली कोर्ट की जज ने उन पर तीन करोड़ मेंटेनेंस देने का दबाव भी बनाया। उसके बाद उनसे पांच लाख रुपए की रिश्वत भी मांगी। उन्होंने कहा कि दिसंबर तक वो इस केस को सेटल कर देंगी। atul subhash ने अपने वीडियो में जज पर भी ऐसे कई तरह के आरोप लगाए हैं। बता दें कि पूरे देश में सुर्खियां बटोर रहे बेंगलुरु के इंजीनियर atul subhash आत्महत्या केस में अब कर्नाटक पुलिस भी जौनपुर पहुंच गई है। पीड़ित परिजन की तरफ से अतुल के ससुराल वालों के खिलाफ मामले दर्ज किए गए हैं और बेंगलुरु पुलिस यहां पहुंची है।
इससे पहले जौनपुर पुलिस ने एक दिन पहले ही आधिकारिक सूचना नहीं मिलने की बात कही थी, तो वहीं आरोपी पत्नी nikita Singhania की मां और भाई घर छोड़कर निकल गए हैं। लड़की के चाचा ने सभी आरोपों को झूठा बताया है। अतुल के भाई विकास की तरफ से बेंगलुरु में nikita Singhania, उसकी मां, भाई और ताऊ के खिलाफ आत्महत्या के लिए उकसाने की एफआईआर दर्ज की गई है। बता दें कि पुलिस ने जांच भी शुरू कर दी है। बेंगलुरु पुलिस की एक टीम उत्तर प्रदेश के जौनपुर पहुंच चुकी है। चारों आरोपियों से पूछताछ करने वाली है। इससे पहले जौनपुर के एसपी अजय पाल शर्मा ने बताया था कि इस मामले में बेंगलुरु पुलिस ने अब तक हमसे संपर्क नहीं किया है। तो वहीं निकिता के चाचा सुशील सिंघानिया ने कहा है कि पिछले तीन साल से ये मुकदमा चालू है, अब अचानक से क्या हो गया? हम लोग दोषी नहीं हैं। वीडियो में जो भी आरोप लगाए गए हैं उसका जवाब निकिता की तरफ से जल्द ही दिया जाएगा। हमें कोर्ट और न्याय पर विश्वास है। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने प्रकरण की जांच करते हुए इस मामले को हर एंगल से समझने की बात कही है। Video desk, Amar Ujala dot com.